Welcome to our online YouTube channel. उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे और TET की जो हमने वीडियोस वगैरह डाले हैं इससे पहले आप उसको देख लिए होंगे और आप उसको उससे फ़ायदा भी मिल रहा होगा। तो उसी सिलसिले को मैं कंटिन्यू करते हुए मैं ये सोच रहा हूँ कि जो ओवरऑल सिलेबस है जो आपका, जैसे हम लोग मैथ्स और रीजनिंग अभी स्टार्ट किए, ठीक है, इसके अलावा बहुत सारे सिलेबस होते हैं, ठीक है, क्या क्या है उसमें। तो बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि सर बाकी जो सब्जेक्ट्स है क्या क्या पूछा जाएगा, बाकी सब्जेक्ट क्या रिलेशन है, क्या क्या मार्क्स है, क्या वेटेज है, क्या सब्जेक्ट पढ़ना है, क्या टाइमिंग, पूरा स्ट्रेटेजी क्या होता है, ये सब के बारे में वीडियो बना दीजिए। तो ठीक है, मैं उसी सिलसिले को कंटिन्यू करते हुए मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ कि जो mahatet एग्ज़ाम जो होने वाला है आपका, जब भी हो एक दो महीने बाद, उसका सिलेबस क्या है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग आज बात करेंगे, ठीक है। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखना। आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सबको अच्छे समझ में आ जाएगा। मैं इजी वे से मैं पढ़ाने की कोशिश करूँगा, समझाने की, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कोई भी एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए आप एलिजिबल हो कि नहीं ये पता होना चाहिए ना, उसके बाद तो एग्ज़ाम फॉर्म भरोगे ना। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, सबसे पहले ये सवाल आता है, भाई कौन भर सकता है फॉर्म ना। मालूम पड़ा कि आप एलिजिबल ही नहीं हो और आप एक नई उम्मीद लगा के बैठे हो, बाद में आपका उम्मीद टूट जाए। इससे पहले आपको सारी चीज़ें जान लेना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। सिलेबस तो उसके बाद देखेंगे, सबसे पहले एलिजिबल कौन कौन है भाई एग्जाम देने के लिए, ठीक है। तो जैसा आपको पता है कि जो हम टीटी वगैरह जो सीटी वगैरह दे दो पेपर होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पेपर सबका कॉमन रहेगा, सब टीचर्स के लिए ऑल पेपर एक ही पेपर बनेगा, ये बात आप समझ लो पहले। सब्जेक्ट भी आपको लेना देना नहीं है कि आपका सर मेरा मैथ्स सिलेबस है, मेरा साइंस है, मेरा मराठी है, मेरा इंग्लिश है, मेरे लिए क्या TET पेपर अलग नहीं, सबके लिए कॉमन टेस्ट है ये, टीचर एप्टीट्यूड इंटेलिजेंट टेस्ट बोला गया ये। तो इसका आपको सब्जेक्ट कोई मायने नहीं रखता है कि वो तो आप जब आप सिलेक्शन हो जाएगा आपका, आप मेरिट लिस्ट में आ जाओगे, उसके बाद आपका जो डिग्री है, आपने डिग्री है या डिप्लोमा है जो भी है आपने, उसमें आपने क्या मतलब सब्जेक्ट चूज़ किया है उसके बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, आपको सब्जेक्ट अलॉट किया जाएगा, वो बात की बात है, ठीक है। लेकिन अभी तो फिलहाल जो आपका है वो कॉमन है। सिर्फ क्या चाहिए सिंपल आपको देखो, आप या तो H S C D Ed होना चाहिए और maha-TET पास होना चाहिए, या आप ये maha-TET पास होना चाहिए या सी TET दो पेपर वन, तो आप फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए एलिजिबल हो जाओगे, पास मतलब पढ़ाने के एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है। आप टी टी TET के लिए एलिजिबल हो और उसमें आपको क्लास कौन सी दी जाएगी, फर्स्ट टू फिफ्थ, ठीक है। तो अभी देखो कुछ लोग बोलते हैं सर अगर सी TET पास है तो क्या हम लोग महाराष्ट्र में अप्लाई कर हंड्रेड परसेंट अप्लाई कर सकते हो, जी आर आ चुका है ये। तो सी TET अगर पास हो आप तो आप बेशक बिना झिझक आप महा, maha-TET, mahatet के लिए एलिजिबल हो आप, ठीक है। कोई कुछ भी बोले उनकी बात मत सुनो, बहुत से लोग अफवाहें मार्केट में फैल रही है कि सी TET एलिजिबल नहीं है, सी TET मतलब सी बी एस ई वालों को सिर्फ पढ़ा सकता है, महाराष्ट्र में उसकी कोई वैल्यू नहीं है।
देखो कुछ स्टेट एक्सेप्टेबल नहीं होता, कुछ नहीं, लेकिन महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने सीधा सीधा बोल दिया है कि आप चाहे केंद्र या या स्टेट लेवल पे कोई भी टीटी अगर है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, चाहे maha-TET हो या सीटेट हो, अगर आप पास हो तो आप एलिजिबल हो maha-TET देने के लिए। अब डिपेंड करता है कि आप पेपर वन और पेपर टू पास हो, वो डिपेंड नहीं कि दोनों पास होना जरूरी नहीं है, चाहे एक पेपर हो पास हो तो भी एलिजिबल हो, या दोनों पेपर पास हो तो भी एलिजिबल हो, या सिर्फ पेपर टू पास हो तो भी एलिजिबल हो, ठीक है। उसके बाद जब आप सिलेक्शन होगा तो वहाँ डिपेंड करता है कि आप कौन सा पेपर पास हो। पेपर टू पास हो तो आप ये सब्जेक्ट पढ़ाओगे, आपका जो ग्रेजुएशन में या बीएड में जो सब्जेक्ट्स वगैरह जो कॉम्बिनेशन था उसके हिसाब से आपको सब्जेक्ट अलॉट किया जाएगा। अभी फिलहाल कोई क्राइटेरिया नहीं है। आप अगर पेपर वन सिर्फ पास हो तो भी एलिजिबल हो, पेपर टू पास हो तो भी एलिजिबल हो, या दोनों पास हो तो भी एलिजिबल हो। अब उसके लिए पेपर वन या टू पास होना ज़रूरी है। और अगर आप सिक्स टू एट पढ़ाना चाहते हैं आप, ठीक है, तो अब क्या करना है आपको, ग्रेजुएट होना चाहिए आपका, प्लस बीएड होना चाहिए, प्लस maha-TET पास होना चाहिए या सीटेट, वो भी पेपर सेकंड पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिक क्राइटेरिया है, इसके अंदर बहुत सारे कंडीशंस है, वो उतना डीप में हम लोग नहीं जाएंगे। अब बस ये जनरल छोटी-छोटी बातें समझ लो कि आपको पेपर वन अगर फर्स्ट टू फिफ्थ पढ़ाना है तो पेपर वन क्लियर करना चाहिए। और ये जो बेसिक नीड है एच एस सी डी एड और ग्रेजुएट प्लस बी एड, ये तो सबको पता होता है, ठीक है। आपको मैं सिर्फ ये बताना चाहता था कि ये, ये जो कन्फ्यूजन है ये आप निकाल दीजिए कि सर सीटेट अगर पास है तो दे सकते हैं क्या? हाँ बिल्कुल दे सकते हैं बिना झिझक, ठीक है। तो ये छोटी सी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इसके अंदर कंडीशंस तो बहुत सारे हैं, वो आप को पता ही होगा, आप टीचर्स हो कि एच एस सी डी एड, भाई अगर आपको टीचर्स करना है first to fifth primary level पे तो एच एस सी डी एड चाहिए, या अगर हायर सेकेंडरी में चाहिए तो ग्रेजुएट प्लस बी एड चाहिए। अब सब्जेक्ट उससे आपको लेना देना नहीं है, आप कोई भी सब्जेक्ट से पढ़ा, B A, B com, B S C कुछ भी हो, वो तो आपके सिलेक्शन के टाइम पर डिपेंड करेगा कि कौन से सब्जेक्ट की कौन सी वैकेंसी है, ठीक है। तो बस इतना इनफ है, इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। मेन अपना जो टारगेट है वो सिलेबस क्या पढ़ना है, ठीक है। तो सिलेबस पे आते हैं हम लोग। देखो अगर हम लोग मा-, बात करते हैं कि एग्ज़ाम सर कितने मार्क्स का टोटल होगा, तो यहाँ देखोगे आप कितना लिखा हुआ है, 200 मार्क्स का पूरा पेपर है ये, ओवरऑल सारे सब्जेक्ट मिला के 200 मार्क्स का पेपर है। और टाइम बहुत कम दिया गया आपको, देखो सिर्फ टू आवर्स दिया गया है, टू आवर्स मतलब 120 मिनट, 200 क्वेश्चन 120 मिनट। अगर आप डिवाइड करोगे तो एक क्वेश्चन को एक मिनट भी नहीं मिल रहा है, आधे से भी थोड़ा ज़्यादा मिल रहा है, 35 से 40 सेकंड मिल रहा है। उसमें मैथ्स के क्वेश्चन भी है, बहुत सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करना होता है। तो टाइम का सबसे बड़ा बाउंडेशन यहाँ पे है, सिर्फ दो ही घंटा आपको मिलेगा, आपको 200 क्वेश्चन विद इन 220 मिनट्स आपको सॉल्व करना है।
क्यों नहीं होगा ऐसा? क्योंकि देखो, अगर आप सोचोगे कि मुझे मेहनत नहीं करना है, मैं टीचर बन गया हूँ, अब मैं सब कुछ मुझे आता है, तो सॉरी टू से that कि आप इस रेस में आप एलिजिबल नहीं हो जाओगे। आपको हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पे पढ़ाई करना पड़ेगा। आप देखो, जनरल एग्जाम में बैठने नहीं जा रहे हो, आप कंपटीशन करने जा रहे हो, ठीक है। जनरल एग्जाम और कंपटीशन में फ़र्क समझो आप पहले। जो बीएड का सीटी टीटी वगैरह देके आओ, सीटेट वगैरह, वो कंपटीशन नहीं था, वो क्या था, सिर्फ एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था। आप 90 मार्क्स आपका आए, आप क्वालिफाइड हो गए। ये क्वालिफाइड मार्क्स नहीं है, ये आप फाइट करने जा रहे हो। आप क्या करना है, कंपटीशन करने जा रहे हो, तो इसमें आपको बहुत सारा मेहनत करना पड़ेगा। आपसे कितने ज़्यादा ज़हीन लोग आपके बैठे हुए जो कंटिन्यू पढ़ रहे हैं, आप उनसे फाइट करना है आपको। तो आप इसको हल्के में नहीं ले सकते हो। अगर आप सोच रहे हो कि हल्के में लेके जाना, एग्ज़ाम क्रैक हो जाएगा, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। आपको मेहनत करना पड़ेगा, कंटिन्यूसली मेहनत करना पड़ेगा सारे सब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है। तो आप ये सब दोनों में फ़र्क समझो, टीटी और जो maha-Tait एग्ज़ाम, maha-Tait सिर्फ वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं है कि आप चलो क्वालिफाइड कर लिए इतने, बस इतना नहीं है। आपको क्या करना है, आपको आपको मेरिट में आना है, ठीक है। आप कंपटीशन एग्जाम देने जा रहे हो, मुसा मुकाबला करने जा रहे हो आप, तो आपको अच्छे से हर एक सब्जेक्ट का नॉलेज प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। अब सिलेबस की अगर बात करेंगे तो ये दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, पार्ट ए और पार्ट बी। ये अब देखो, एग्जाम में तो ऐसा पार्ट ए पार्ट बी नहीं आएगा, एग्जाम तो पूरा टू हंड्रेड मार्क्स का एक साथ रहेगा। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, उसको जो गवर्नमेंट ने बोला है कि दो पार्ट्स रहता है इसमें। मोस्टली जो पार्ट ए होता है रीजनिंग होता है। क्या होता है? रीजनिंग, जिसको तुम लोग इंटेलिजेंस बोल सकते हो, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इंटेलिजेंस रीजनिंग एक ही होता है, या उर्दू मीडियम वाले बोलते हैं जहनी आजमाइश या जहानत। आपकी जहानत चेक की जाएगी, आप कितने ज़हीन हो। तो ये कोई देखो, अगर स्कूल के लेवल बात करें तो कोई स्कूल का कोई सब्जेक्ट ही नहीं होता ये। ये तो सीधा सीधा आपका कितना ज़हीन हो, आप क्या कोई भी चीज़ को कौन से एंगल से, कौन से तरीके से आप एनालिसिस करके उसका आंसर निकाल सकते हो, कितने लेवल पे आप जहानत हो, ज़हीन हो, आपकी जहानत चेक की जाएगी। इसका वेटेज सबसे ज़्यादा फोर्टी परसेंट जहानत जहानत का है, मतलब एट्टी मार्क्स का ये पूरा का पूरा आपका रीजनिंग सिलेबस रहेगा। अब इसमें क्या क्या पढ़ना है मैं आगे बताऊंगा मैं, ठीक है। तो पार्ट ए क्या दिया हुआ है, अस्सी मार्क्स का आपका हो गया जहानत या रीजनिंग बोल सकते हो। और पार्ट बी जो होता है वो कितने मार्क्स का बचा है अभी, वन ट्वेंटी मार्क्स का हो गया, जहानत या अंडरस्टैंडिंग जिसको बोल सकते हो। और अगर उर्दू में बोलेंगे तो हम लोग काबिलियत बोल सकते हैं। काबिलियत मतलब टीचर जो है वो जो पढ़ाने आ रहा है टीचर, उसको कितना काबिल है उसके ऊपर आपको टेस्ट किया जाएगा, ठीक है। काबिलियत या जिसको बोलते हैं एप्टीट्यूड टेस्ट, इसीलिए तो पूरा नाम क्या गया है, teacher aptitude intelligence test. Aptitude मतलब ये हो गया पार्ट बी और इंटेलिजेंस मतलब पार्ट ए, ठीक है। तो 80 मार्क्स 120 मार्क्स ये कॉम्बिनेशन आपका है, 80 मार्क्स पूरा पूरा जहानत है, ठीक है। अब हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे थोड़ा सा कि पार्ट ए में जो जहानत जो आपका जो है जहानत जहीन जहानत चेक किया जाए आपका रीजनिंग है, उसमें क्या क्या टॉपिक हो सकता है, और पार्ट बी में जो एप्टीट्यूड है काबिलियत जिसको बोलते हैं वो क्या क्या सब्जेक्ट हो सकता है उसके इंक्लूड करके, ठीक है। तो वन बाय वन हम लोग देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं हम लोग पार्ट ए रीजनिंग।
रीजनिंग, ठीक है, सबसे बड़ा रोल है। अगर आपको एग्जाम क्रैक करना है तो 100% आपको रीजनिंग में स्कोर करना पड़ेगा। 80 मार्क्स का रीजनिंग है, ये आप छोड़ ही नहीं सकते हो और इसको आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगा इसके पीछे, ठीक है। तो रीजनिंग अगर बोलते हो, जिसको हम लोग मेंटल एबिलिटी बोल सकते हो या जहानत, जिसको मैं उर्दू में ट्रांसलेट कहते हैं, क्या बनता है इसका नाम, जहानत, ठीक है। अब इसके अंदर टॉपिक बहुत ज़्यादा है, कम से कम 12 से 15 टॉपिक है, ठीक है। तो अभी हम लोग जैसे वीडियो हम लोग स्टार्ट किए तो हम लोग ट्राई क्या कर रहे हैं, जितने भी टॉपिक्स आ रहे हैं उसके सारे एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे रहा हूँ। आप अगर वीडियो देख रहे होंगे 1 2 3 3 पार्ट्स अपलोड भी हो चुके हैं, ठीक है। तो अगर आपने नहीं देखा होगा तो आ, उसमें हमारे चैनल के उसमें प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हो, वहाँ पे हम लोग डाल दिए 3 पार्ट, ठीक है। अब इसके अंदर देखो जैसे जैसे आते जाएगा मैं आपको सारी चीज़ों का कॉन्सेप्ट बताते जाऊँगा। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट इसमें जो होता है पार्ट होता है सीटिंग अरेंजमेंट का होता है। ये कौन सा होता है, सीटिंग अरेंजमेंट, बैठक जिसको बोलते हैं हम लोग, कि हाँ भाई इतने लोग हैं, ये इसके बाजू में बैठा है, इसके दाएँ, ये इसके बाएँ, ये या उसके बाजू में बैठा हुआ है, ऐसे क्वेश्चन एक सीरीज रहता है। अगर आप क्वेश्चन पेपर जिससे मैं कराया था उसमें देखे होगे तो आपको पता चल गया होगा सीटिंग अरेंजमेंट क्या होता है, ठीक है। इसको पजल भी बोल सकते हो तुम लोग, कुछ चीज़ों के बारे में अगर बोलेगा तो पजल हो जाएगा, अगर इंसानों के बारे में बोलेगा तो सीटिंग अरेंजमेंट हो जाएगा। दोनों एक ही कैटेगरी में आता है। इसका सीधा सीधा 5 से 6 क्वेश्चन बनता है, इसमें मिनिमम 5 क्वेश्चन तो रहता ही है, ठीक है। उसके बाद सिलोगिज्म होता है, सिलॉक जिसको बोलते हैं तुम लोग कि सम चेयर are bed और ऑल बेड्स are pillow, ऐसा कुछ अजम्पशन दे देगा, उसके बाद आपको कंक्लूजन निकालना रहेगा। ये सिलोगिज्म हो गया। उसके ब्लड रिलेशन जो सब्जेक्ट है, ये ये जो, जो जितने टॉपिक लिए 100% क्वेश्चन आता ही है, हाँ 1 से 2 क्वेश्चन रहता ही है। तो ब्लड रिलेशन में क्या होगा, ये, ये उसका भाई है, उसके भाई का बाप है, ऐसा कुछ जो देखो स्टेटमेंट दिया रहता था। अगर कुछ लोग जहनी आजमाइश वगैरह जो पेपर दिए होंगे 5वीं और 8वीं में जो अभी हो रहा है स्कॉलरशिप वगैरह, उसमें पता रहता है आपको क्या क्या पूछा जाता है। ब्लड रिलेशन हो गया, क्लॉक और कैलेंडर फिक्स से क्वेश्चन आ गया। क्लॉक से पूछेगा कि ये दोनों इतने बज के इतना मिनट हुआ तो दोनों के बीच में जो आर एंड होता है और मिनट एंड दोनों के बीच में कितने दर्जे का जाविया बनेगा, ये पूछ लेगा आपसे। कैलेंडर में क्या पूछेगा कि, कि अब ये समझो आज इतनी तारीख को इतना दिन है तो 10 साल के बाद, 5 साल के बाद या 10 साल पहले कितना कौन सा दिन था, ऐसा पूछेगा, ठीक है। सिंपल सिंपल टॉपिक होते हैं, वो अगर आपको उसका पता है तो आप इजली इसको सॉल्व कर सकते हो। उसके बाद डाइस पूछता है। डाइस में सीधा सीधा पूछता है कि या दो टाइप का डाइस होता है, आपको मैं बताया था जब वीडियो बताया था कि एक तो ओपन डाइस होता है तो क्लोज डाइस होता है। उसमें मोस्टली यही पूछता है कि, कि कौन से नंबर के अपोजिट में कौन सा नंबर होता है, ये पूछता है, ठीक है। उसके बाद रैंकिंग ऑर्डर, रैंकिंग ऑर्डर में क्या रहेगा कि छोटा बड़ा कौन है, 4 लोग को दे देगा ऐसा, या फिर इतने एक लाइन में इतने लोग हैं, इसका दाएँ से 12वां नंबर है और बाएँ से 10वां नंबर है, तो लाइन में कितने लोग हैं, ये हो सकता है रैंकिंग ऑर्डर में। या दो लोग को बोलेगा, तीन चार लोग को एक साथ दे देगा, बोलेगा ए बी से बड़ा है लेकिन सी से छोटा है, और डी ई से बड़ा है लेकिन सी से छोटा है, ऐसा कुछ आपको कंक्लूजन दे देगा, स्टेटमेंट दे देगा, उसके बेस पे आपको रैंकिंग ऑर्डर निकालना होता है। उसके बाद डायरेक्शन होता है। डायरेक्शन का क्वेश्चन हम लोग दो तीन क्वेश्चन कर चुके हैं। उसमें क्या रहता है, ए ने स्टार्ट किया, तीन किलोमीटर शुमाल की जानिब गया, नॉर्थ डायरेक्शन में गया, फिर वो लेफ्ट ले लिया, राइट ले लिया, फिर अपने स्टार्टिंग पोजीशन से कितनी दूर पर, ये होता है डायरेक्शन टेस्ट। मैथमेटिकल ऑपरेशंस भी ईजी होता है। इसमें आपका मोस्टली जो क्या है, क्या चेक किया जाता है, बोर्ड मास। क्या चेक किया जाता है, बोर्ड मास। बोर्ड मास रूल आपको अगर पता है उसके बेस पे चेक किया जाता है कि हाँ प्लस पहले से क्या किया जाता है, डिवीजन किया जाएगा, क्या किया जाएगा, ये सारी चीज़ें आपको चेक करना रहता है, ठीक है। उसके बाद ये तो हो गया जनरल टॉपिक। उसके बाद एक जो बहुत बड़ा टॉपिक है उसको बोलते हैं एनालिटिकल रीजनिंग। क्या बोलते हैं इसको, एनालिटिकल, एनालिसिस से बना हुआ है कि आप कोई भी चीज़ को देख के क्या चीज़, क्या नतीजा निकाल सकते हो, क्या कंक्लूजन निकाल सकते हो, उसको मतलब ऑब्जर्व करके, कैलकुलेशन कुछ नहीं लगेगा, कुछ रफ वर्क वगैरह नहीं लगेगा, आप सीधा देख के क्या उससे नतीजा निकालते हो, उसको एनालिसिस बोलते हैं, और रीजनिंग के पार्ट में आ जाता है उसको एनालिटिकल रीजनिंग बोला जाता है, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले होता है फिगर काउंटिंग। क्या होता है, फिगर काउंटिंग। इससे पहले मैं करा चुका हूँ कि ट्रायंगल पूछा था, मोस्टली ट्रायंगल पूछता है, कितने मुसल्लस है दिए गए फिगर में, कितने टोटल फिगर है, मुसल्लस पूछ लेगा या ट्रायंगल के अलावा आपको स्क्वायर्स पूछ लेगा, लेकिन ज़्यादातर चांस ट्रायंगल का होता है, ठीक है। फिगर काउंटिंग, एम्बेडेड फिगर, बहुत सारा क्वेश्चन पूछता है, चार से पांच क्वेश्चन हर सेट में आपको मिलेगा। एम्बेडेड फिगर मतलब कोई एक फिगर रहता है, समझो ये फिगर बना दिया मैं ऐसे, अब बोलेगा ये फिगर चार ऑप्शन दे देगा ए बी सी डी करके, बोलेगा इसमें से कहाँ ये फिगर छुपा हुआ है, एम्बेडेड फिगर मतलब छुपा हुआ फिगर, यही फिगर आपको एग्जैक्ट कहाँ पे मिलेगा उसको बोलते हैं एम्बेडेड फिगर। ये भी आसान होता है, आपके जहानत के ऊपर डिपेंड करता है या आपने कितना उसको ऑब्जर्व किया है, ठीक है। सो उसके बाद आ गया एनालॉजी होता है। एनालॉजी का मतलब ये होता है कि रिलेशन, अगर ए का रिलेशन बी से है, जो रिलेशन वही रिलेशन क्या होता है सी का डी से निकालना होता है आपको, ठीक है। ए बी का जो रिलेशन रहेगा वही रिलेशन सी और डी में रहेगा, जो हम लोग नाइन टेन लेवल पे बहुत सारा क्वेश्चन करके हम लोग आए हैं, वही बोलते हैं analogy. Mirror image, mirror image का क्या मतलब होता है कि हाँ आपको मिरर दे दिया जाए, एक फिगर दे दिया जाएगा, उसके बेस पे बोलेगा मिरर में अगर उसको देखेंगे तो क्या दिखेगा। अब आपको पता है कि मिरर में सारी चीज़ें उल्टी होने लगती है, उल्टी दिखने लगती है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है, मैं आपको जब इसके बारे में बताऊंगा तो अच्छे से उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। आप समझ लो मिरर इमेज भी पूछा जाता है। वाटर इमेज, अगर पानी में देखने पे कैसा दिखेगा, ये थोड़ा सा अलग अलग कॉन्सेप्ट है। उसके बाद स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, तो मैं आपको अभी अभी बताया मैं कि स्टेटमेंट और कंक्लूजन में क्या डिफरेंस है, ठीक है। एक स्टेटमेंट दिया जाएगा, आप उससे क्या नतीजा अखज़ कर सकते हो, क्या कंक्लूड कर सकते हो, ये आपको दिखाना रहेगा इसमें। तो ये इतने सारे टॉपिक्स आपको पढ़ना है, और मैं सारे टॉपिक्स में आपको जो भी प्रीवियस ईयर पूछा गया है, सारे टॉपिक्स पे तो पूछा ही गया है, सारी चीज़ें मैं इजी वे में आपको बताऊंगा मैं, ठीक है। Don't worry, बस चैनल से बने रहिए और उसको वीडियो कंटिन्यू देखते रहिए, ठीक है। तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बाद में उसको कॉपी कर लेना, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट दिया गया था वो था एप्टीट्यूड, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, काबिलियत बोलते हैं। भाई टीचर के अंदर कितनी काबिलियत, ये चेक करना होता है। ये 120 मार्क्स का इसका वेटेज होता है, ठीक है। कितने मार्क्स का? 120 मार्क्स का, जो पार्ट बी जिसको बोल सकते हो तुम लोग। आ, उसके अंदर सबसे आता है मैथ्स। मैथ्स का अगर मैं, मैं previous year question analysis कर रहा था तो उसके अंदर 12 से 15 क्वेश्चन, देखो अभी फिक्स पैटर्न नहीं है इसलिए मैं निक-, निकाला नहीं हूँ कितने मार्क्स कितना पूछा जाता है। तो 10 से 12 नंबर या 15 से 18 नंबर तक क्वेश्चंस रहते हैं मैथ्स के, ठीक है। और मैथ्स कौन सा होता है अपना, जो आपने टेंथ लेवल तक पढ़ा है, बहुत हाई लेवल का मैथ्स नहीं होता है, टेंथ लेवल तक ही पढ़ा है लेकिन थोड़ा सा लेवल अप कर देता है, क्वेश्चंस वही लेवल का होता है। आपको डेरिवेटिव इंटीग्रेशन जो हायर लेवल में पढ़ाया जाता है, डिफरेंशियल इक्वेशन, ये सब नहीं आता है, ठीक है। वही मोस्टली जो आता है प्रॉफिट लॉस रहेगा, नंबर सिस्टम रहता है, जो आपने इंडाइसेस पढ़ा है, लॉज ऑफ इंडाइसेस ये रहेगा, एंगल्स के बारे में रहेगा, सिंप्लीफिकेशन जो आपने पढ़ा हुआ है, नंबर को मल्टीप्लाई डिवाइड जो आप बोडमास रूल है, सिंपल यही सारे टॉपिक्स आपको पढ़ना होता है मैथ्स के लिए। उसके बाद साइंस, साइंस का एक अच्छा खासा वेटेज है, उसमें आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायो जो तीनों सब्जेक्ट है वो भी टेंथ लेवल तक का, हाँ साइंस वन और टू, एट नाइन टेन के जो साइंस की बुक्स वगैरह है वो आप रिफर कीजिए, वो ईजिली आपका स्कोर हो जाएगा, ठीक है। साइंस में तीनों सब्जेक्ट पढ़ना होता है। उसके बाद इंग्लिश, इंग्लिश में आपको देखो ना तो पोएम आएगा, ना तो ना तो कोई लेटर राइटिंग या कुछ नहीं आएगा, सीधा सीधा आपको ग्रामर पढ़ना है सिर्फ। क्या पढ़ना है? ग्रामर पढ़ना है। और ग्रामर के अंदर मोस्टली वैकेप ज़्यादा पूछ रहे हैं। वैकेप का मतलब ये हो गया आपका मीनिंग पूछ लेगा, सिनोनिम्स जिसको बोलते हैं, या एंटोनिम जिद वगैरह पूछ लेगा, अपोजिट ये ज़्यादा पूछ रहे हैं। उसके बाद ग्रामर के कुछ पार्ट जो चेंज the voice हो गया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गया, जो अभी तक आपने जो पढ़ते आ रहे हैं बेसिक टॉपिक जो सबको पता होता है मोस्टली, ठीक है, वही पूछेगा। ग्रामर सिर्फ पढ़ना है आपको इंग्लिश में। उसके बाद साइकोलॉजी, साइकोलॉजी का मतलब ये होता है कि चाइल्ड साइकोलॉजी, यहाँ पे बच्चे की नशोनुमा कैसे की जाती है, बच्चे का जहन कैसा होता है, वो आपको समझना है, उसके स्टेजेस क्या होते हैं, आपने जो बीएड वगैरह में पढ़ा हुआ है वही आपको यहाँ पे भी आपको कुछ क्वेश्चंस रहेंगे इसमें साइकोलॉजी के ऊपर, जिसको बोलते हैं चाइल्ड साइकोलॉजी, वो पढ़ना है। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक दिया हुआ है पैडागोजी दिया हुआ, क्या दिया हुआ है? पैडागोजी। पैडागोजी का मतलब ये है कि how to teach, इसका मतलब यही होता है कि how to teach, आप बच्चों को पढ़ाओगे कैसे, क्या सिचुएशन है, किसके ऊपर क्या रहेगा, बच्चा कैसा है, बच्चों को अगर जहनी माजूर है या बहुत ज़्यादा शार्प है तो कैसे हैंडल करोगे, बच्चों को हैंडल कैसे किया जाता है, उसके बारे में पेडागोजी बोला जाता है, how to teach, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चंस रहेंगे। उसके बाद जो बचता है हिस्ट्री, सिविक्स, जियोग्राफी, ये तीनों में से कभी कभार एक दो एक दो क्वेश्चन पूछ लेता है, लेकिन पूछेगा ज़रूर, ये भी पार्ट है तो सिलेबस का तो पूछेगा ज़रूर। लेकिन वही आपका जो बेसिक लेवल है एट नाइन टेन का या अप टू टेन, सिक्स से फिफ्थ से लेके टेन तक या फर्स्ट फर्स्ट स्टैंडर्ड से ही पढ़ोगे तो अच्छी बात है। ये सारी चीज़ें आपको हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी में आ जाएगी। उसके बाद मराठी ग्रामर, जैसे इंग्लिश का था सेम पैटर्न यहाँ पे मराठी में भी फॉलो किया जाएगा। आपको विरुद्धार्थी शब्द पूछ लेगा, समानार्थी शब्द पूछ लेगा, व्याकरण के जो सिंपल सिंपल होते हैं ये सब पूछ लेगा, ये मराठी में आ जाएगा। देखो बहुत डीपली स्टडी नहीं करना है, ग्रामर इंग्लिश का पढ़ना है और मराठी का, लैंग्वेज दो ही है इसमें, ठीक है। बाकी कोई भी लैंग्वेज इंक्लूड नहीं किया गया है, ठीक है, ना उर्दू किया गया है, ना हिंदी किया गया है, ना कोई भी लैंग्वेज नहीं किया गया है। इंग्लिश तो जब भाई वो तो अपना यूनिवर्सल लैंग्वेज है, वो तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा इंग्लिश। मराठी इसलिए इंक्लूड किया गया कि हम महाराष्ट्र में रहते हैं, तो अपनी मातृभाषा क्या है महाराष्ट्र का, तो महाराष्ट्र का मराठी है, तो इसलिए मराठी इंक्लूड किया गया है। मराठी आपको आना चाहिए, पढ़ने लिखने थोड़ा बहुत समझने भी आना चाहिए, तो that's why Marathi is included. तो इंग्लिश और मराठी दो ही लैंग्वेज है, ठीक है, और कोई लैंग्वेज नहीं पढ़ना है आपको। हाँ एकदम क्लियर बता रहा हूँ मैं, सिर्फ मराठी और इंग्लिश, वो भी उसमें क्या पढ़ना है, ग्रामर, बेसिक ग्रामर, ठीक है। उसके बाद जीके हो गया, जीके मतलब कुछ भी हो सकता है आपका, जनरल नॉलेज बहुत वास्ट सिलेबस है, और करंट अफेयर्स, ठीक है, ये भी पूछता है। करंट अफेयर्स में आपको मोस्टली पिछले एक साल के या छः महीने तक के आपको पढ़ना होता है, वो कहीं भी आपको कोई भी बुक्स वगैरह मिल जाएगा, या आप न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते होगे, जो बर्निंग टॉपिक्स होता है कि कौन सी टीम ने जीता है, कौन सा फेमस पर्सनालिटी के क्या अवार्ड दिया गया है, ये सब पूछा, अवार्ड पूछ लेगा, या पद मतलब कौन सी स्टेट कौन चीफ मिनिस्टर बना है, कौन सा नया स्कीम लॉन्च किए गए गवर्नमेंट के थ्रू, यही सब पूछा जाएगा, जो मोस्टली आप न्यूज़ पेपर वगैरह पढ़ते रहो, लेकिन आपको अपडेट रहना पड़ेगा इसके लिए। करंट अफेयर्स के लिए आपको अपने आसपास में इंडिया में क्या चल रहा है, मोस्टली इंडिया लेवल भी पूछता है क्या चल रहा है, वो पता होना चाहिए आपको, ठीक है। तो ये करंट अफेयर्स हो गया। उसके बाद कंप्यूटर्स के हो गए, कंप्यूटर्स के कुछ क्वेश्चंस आते हैं। कंप्यूटर में क्या पूछा जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा हाई लेवल कंप्यूटर नहीं पढ़ना है, आपको इंजीनियर नहीं बनना है, ठीक है। तो कंप्यूटर में क्या आपको मोस्टली शॉर्टकट कीज पूछता है, जैसे मैं अभी पिछला पेपर दे रहा हूँ उसमें क्या पूछ रहा है कि परमानेंट डिलीट करने के लिए डिलीट के साथ शिफ्ट के साथ कौन सा दबा जाएगा, तो शिफ्ट प्लस डिलीट, ये आप जब करते तो परमानेंट गायब हो जाता है ना, तो ये सबको पता होता है, जिसको नहीं पता समझ लो शॉर्टकट की जो होते हैं छोटे मोटे वो आपको याद करना पड़ेगा। उसके बाद एम एस ऑफिस जो है आपका, इसमें पावर पॉइंट हो गया, एक्सेल हो गया या वर्ड हो गया, उसके अंदर जो फंक्शन कीज होते हैं ऊपर जो रहता है उसमें क्या से क्या होता है, कि मतलब क्या चीज़ें यूज़ की जाती है, वो थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। उसके बाद इनपुट आउटपुट डिवाइसेस ये पता होता है, बहुत ज़्यादा डीप नहीं पढ़ना है, सिंपल थोड़ा बहुत पढ़ना होता है, दो चार क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। तो ये हो गया आपका एप्टीट्यूड टेस्ट हो गया, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि रीजनिंग का सिलेबस क्या है और एप्टीट्यूड का टेस्ट क्या है। तो बेसिक जो मेन पार्ट है अपना रीजनिंग है, हाँ, पूरा एट्टी मार्क्स है वो मैं बता चुका हूँ। तो सारे टॉपिक में वन बाय वन जैसे जैसे क्वेश्चन आते जाएंगे सारी चीज़ें आपको मैं क्लियर करते जाऊँगा, ठीक है। अब ये तो हो गया दोनों, अब करना क्या है, नेक्स्ट, अब कुछ लोग बोलेंगे, मैं बहुत से लोगों से सुना हूँ, मैं मेरे से पूछते सर कि TET का सिलेबस क्या बता दो, फिर बोलते सर कितने मार्क्स चाहिए पास होने के लिए, ठीक है, ये सवाल पूछे। बहुत से लोगों के जहन में अभी भी आ रहा होगा कि सर पासिंग नंबर क्या है, कितना मार्क्स लाना है। तो देखो पासिंग नंबर इसमें होता है जो सिर्फ क्वालिफाइड एग्जाम होता है, जैसे आप टीटी पास करके आए होगे या सीटेट हो गया, तो अब उसमें 90 नंबर ले आए हो, पास हो गया। लेकिन आप ये कंपटीशन में बैठने जा रहे हो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, तो इसका पास, पासिंग मार्क्स कैसे डिसाइड किया, कोई नहीं डिसाइड कर सकता है। ये इसमें तो मेरिट बनता है ना, अब किसके ऊपर डिपेंड करेगा ये मेरिट, मेरिट बनता है इसमें। तो मेरिट क्या रहेगा, सबसे पहले ये होता है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, नंबर ऑफ वैकेंसी, ये हो गया पहला क्राइटेरिया। दूसरी criteria number of candidate, number of candidate, कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे अपीयर हो रहे हैं और वैकेंसी कितनी है उसके ऊपर। समझो 2000 वैकेंसी थी और 5000 कैंडिडेट थे, तो 2000 कैंडिडेट का मार्क्स कहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, अपर से, डिसेंडिंग ऑर्डर से। सबसे हाईएस्ट मार्क्स जिसको मिला उससे कम करते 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 2000 सीट है, तो जो 2000 नंबर पे जो बच्चे का नंबर आएगा वहीं पे मार्क्स कम हो जाएगा, उसके नीचे जितने भी रहेंगे किसी का सिलेक्शन नहीं होगा, 2000 ऊपर जितने भी रहेंगे सबका सिलेक्शन हो जाएगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कट ऑफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कट ऑफ। तो आपको को पासिंग मार्क्स नहीं लेना, कट ऑफ क्लियर करना है। कट ऑफ अब डिपेंड कैसे करेगा, वो जो जब नोटिफिकेशन आएगा, जैसे टीटी का रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसके बाद तुरंत 1 वीक के बाद क्या आ जाता है उसका नोटिफिकेशन, तो उसमें आपको बताया जाएगा कि हाँ इतने सारे सीट्स हैं, इतने आप कैंडिडेट जो भी पास हो रहे हैं, कितने सारे अप्लाई करते हैं, वो सारी चीज़ें मायने रखता है आपका पासिंग मार्क्स। तो आप पासिंग मार्क्स डिसाइड कर ही नहीं सकते, कोई बता भी नहीं सकता आपको कि इतना मार्क्स लाना है, ठीक है। डिपेंड करता है कि बच्चे कितने हैं, कितने टीचर्स अप्लाई कर रहे हैं और वैकेंसीज कितनी है, उसके ऊपर आपका कट ऑफ बनेगा, ठीक है, कट ऑफ बनेगा। और इस बार मैं आपको पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि कैंडिडेट बहुत सारे हो गए, 4 साल के पूरे कैंडिडेट बचे हुए, और जो पुराने जो रह गए वो भी तो अप्लाई करेंगे, तो कैंडिडेट ज़्यादा है, अगर सीट्स कम आती है तो 100% इस बार कंपटीशन बढ़ने वाला है। आपको टफ क्वालिफाइड करना पड़ेगा, टफ मेहनत करना पड़ेगा। आप मुकाबला जाते इम्तिहान देने जा रहे हो, ठीक है, कंपटीशन में जा रहे हो, सो छोटा मोटा एग्जाम नहीं है। अगर आप सोचोगे मुझे मेहनत नहीं होता है, मुझसे मैथ्स मुझे नहीं आता है, तो सॉरी आप एग्ज़ाम ही मत दो, ठीक है, क्योंकि आपको मेहनत को करना ही पड़ेगा। अगर आप सोच रहे हो कि जैसे ऑन एग्ज़ाम देके पास हो जाते तो या कितना भी नंबर चलेगा, नहीं हो पाएगा। अगर आप सीरियस नहीं हो अपने जॉब को लेके तो गवर्नमेंट भी आपको ऐसे बैठे बैठाए आपको लेटर नहीं दे देगी, हाँ भाई जेडपी में जाओ, जिला परिषद स्कूल में मजे करो, अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार सैलरी उठाओ, मजे करो। अभी वो दिन खत्म हो गया है। अभी आपको कोई भी फील्ड ले लो कि टीचर ही क्यों ना हो, हर फील्ड में आपको कंपटीशन को आपको क्रैक करना ही पड़ेगा। इसके लिए तो ये सारी चीज़ें लाई गई है। पहले टीटी क्लियर करो, फिर टेट एग्जाम दो। टीचर्स क्या चाहती है कि जो हमारे जो एलिजिबल है, जो हमारे जो फेयर स्टूडेंट्स हैं, जो वाकई काबिल है, वही टीचर बने। कचड़ा वो सीधा फेंक देगी उठा के, ठीक है। तो आपको सीरियस होना पड़ेगा। अगर मेरी बातें बुरी लग रही है तो सॉरी, लेकिन हकीकत यही है कि आपको टीचर जो होता है ना, टीचर की काबिलियत होती है, वो होना चाहिए। अगर आप सोच रहे हो कि पुराना जो सिस्टम था कि नहीं आ रहा है आपको किसी सोर्स के लग गए, नहीं, अभी ये सब सब खत्म होने वाला, टोटल फेयर एग्जाम होगा और ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है। तो इसमें कुछ चांसेस तो नहीं है, जैसे सत्रह में हुआ था ऑनलाइन, सारा सीधा फेयर वैकेंसी हुई थी, सारे लोग अच्छे जो कैंडिडेट्स थे जो एलिजिबल थे वही लोग अपॉइंट हुए हैं। इस बार भी वैसे ही होगा। तो आप कभी भी आप टीचर हो, आप अच्छा मतलब अपने आप को बनाओ वैसा कि बच्चे आपसे क्या हो जाए, इम्प्रेस हो जाए। हाँ, कोई क्वेश्चन पूछ रहा है बच्चा, आप एलिजिबल हो जाओ वो नॉलेज देने के लिए, कोई भी सब्जेक्ट हो आपका, ठीक है। उसके बाद अब बोलोगे सर टारगेट क्या होना चाहिए हमारा, जब पासिंग मार्क्स तो कुछ पता नहीं कितना होगा, टारगेट क्या होना चाहिए। देखो टारगेट तो मैं यही दूंगा आपको, मिनिमम 150 प्लस आपको लाना ही है, ये टारगेट बना के चलो, ठीक है। अगर आपको अपने पसंदीदा स्कूल में पढ़ाना है, अपने शहर में रहना है, कहीं नहीं जाना है, मेरिट में आना है, वो भी आपके अपने चॉइस के ऊपर आपको बोलेगा जाएगा भाई कौन सी स्कूल में पढ़ाओगे, कहाँ जाना है, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाना है। अगर ये सब चाहिए आपको तो कम से कम मेरिट में आना पड़ेगा, और मेरिट में आने के अलावा 150 प्लस स्कोर करोगे तभी आपको अपना मनचाहा सेंटर मिलेगा, मनचाहा स्कूल मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, और जो भी लोगों को इसकी ज़रूरत है तो ये वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी ये जो वैल्यूएबल थिंग नॉलेज में बताएं उनको भी पता चले, ठीक है। Thanks for watching.